आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे वर्कबुक स्प्रिंग ये क्लास फोर्थ यानी कक्षा चार की कार्य पुस्तिका है इंग्लिश की। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे lesson fourteen never lose hope. तो कभी भी उम्मीद नहीं खोना चाहिए। अब इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है रीड द पैसेज केयरफुली मतलब पैसेज को सावधानी पूर्वक पढ़िए and write the answers of the questions given below और इनके उत्तर जो नीचे दिए गए हैं, जो नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके उत्तर इस पैसेज के अकॉर्डिंग इसको लिखना है। तो इसमें पैसेज पढ़ते हैं। Anmol was a sportsman Anmol एक स्पोर्ट्समैन है। He was यानी खिलाड़ी है। He was very nervous as as the competition was very tough वह बहुत नर्वस है कंपटीशन के प्रति, प्रतिस्पर्धा के प्रति। वाज वेरी टफ यानी क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है। He saw a small ant carrying a grain of sugar उसने देखा कि एक छोटी सी चींटी uh, चीनी का दाना ग्रीन ऑफ शुगर यानी चीनी का दाना जो है लेकर जा रही थी। It was trying to climb the wall वह दीवार पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी बट it repeatedly failed लेकिन वो बार बार असफल हो रही थी। It kept on trying वह कोशिश करती रही, यानी कोशिश अपना जारी रखी, करती रही एंड फाइनली और अंत में it succeeded in reaching its destinations और अंत में वो अपने गंतव्य स्थान तक पहुँच गई। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन इसी से दिया गया है रिलेटेड कि who was अनमोल तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि Anmol was a sportsman Anmol कौन था? अनमोल एक स्पोर्ट्समैन था अनमोल एक खिलाड़ी था। What was the ant trying to do चींटी क्या करने की कोशिश कर रही थी? तो यहाँ पे हमने पढ़ा है कि it was trying to climb the wall but it repeatedly failed तो हमें इतना ही लिखना है। यहाँ पे हमें इट की जगह पे आंट लिख देंगे, यानी the ant was trying to climb the wall तो वही आंसर हम यहाँ पे लिख देंगे कि the ant was trying to climb the wall यानी चींटी दीवार पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी। Did the ant finally reach its destination क्या uh, अंत में चींटी अपने गंतव्य तक पहुँच गई? यस हाँ the ant finally reached its destination अंत में चींटी अपने गंतव्य स्थान तक पहुँच गई। गंतव्य का मतलब जहाँ पर उसको जाना था वो अपने उस स्थान पर पहुँच गई। What do you learn from this incident इस घटना से हमने क्या, आपने क्या सीखा? तो इसका उत्तर है कि we learn from this incident इस घटना से हमने सीखा that we keep on trying कि हमें कोशिश करते रहना चाहिए अगेन एंड अगेन बार बार। यानी जब भी कभी हमें हार, हमारी हार होती है तो हमें उस हार से नहीं घबराना चाहिए या हमें उस मुश्किल से नहीं घबराना चाहिए। हमें असफल होने के बाद भी बार बार कोशिश करते रहना चाहिए।
अगला पैसेज, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि fill in the blanks with the words given in the box and complete this complete the passage. यानी फिल इन the blanks, इस खाली स्थान को भरना है विद the words, इन शब्दों की सहायता से, गिवन इन द बॉक्स, जो बॉक्स में दिए गए हैं, एंड कंप्लीट द पैसेज, और पैसेज को कंप्लीट करो। तो पार्टिसिपेंट, पार्टिसिपेंट मतलब प्रतिभागी, और प्रेज्ड में प्रशंसा किया, क्लैप में ताली बजाया, प्रैक्टिसिंग मतलब अभ्यास कर रहा है, फाइनल मीन अंत में, कॉन्फिडेंटली मीन आत्मविश्वास के साथ। अब यहाँ पे दिया गया है from the next day onwards Anmol started, यानी दूसरे दिन जो है अनमोल ने खेलना शुरू किया। फिर यहाँ पे हमें लिखना है कि खाली स्थान दिया गया है मोर एंड मोर, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे प्रैक्टिसिंग। ये कहाँ पे लिखा है, प्रैक्टिसिंग। यहाँ पहले वाले में क्या लिखेंगे, practising, P R A C T I S I N G, practising more and more in the. अब यहाँ पे क्या दिया गया है, इन दी फाइनल, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, in the final, in the final race, यानी अंत रेस के अंत में, यानी फाइनल रेस में, F I N A L final, in the final race he ran, यानी, अ, अ, फाइनल रेस में वह दौड़ा। और फिर खाली स्थान दिया गया है, अ, कॉन्फिडेंटली मतलब आत्मविश्वास के साथ, C O N F I D E N T L Y, confidently आत्मविश्वास के दौड़ा, and stood second among ten, uh, participants, यानी टेन पार्टिसिपेंट, अ, के बीच में वह सेकंड आया, यानी आत्मविश्वास के साथ जब वो दौड़ा तो क्या हुआ कि टेन यानी दो, दो, दस पार्टिसिपेंट थे, यानी पर दस प्रतिभागी थे, उनमें से वो सेकंड आया। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, पार्टिसिपेंट्स। पार्टिसिपेंट्स की स्पेलिंग क्या होगी, ये इसमें लिखा हुआ है, तो इसको लिख देंगे P A R T I C I P A N T S, participants. Next day in the morning assembly, दूसरे दिन, अ, प्रार्थना सभा में द प्रिंसिपल, अ, यहाँ पे प्रेज्ड, यानी प्रिंसिपल ने प्रशंसा की, किसकी, अनमोल की। The principal praised Anmol, principal ने अनमोल की प्रशंसा की। तो P R A I S E D, praised Anmol and all the children for him, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, क्लैप्ड, यानी सभी बच्चों ने ताली बजाया। और सभी and all the children clapped for him, उसके लिए सभी बच्चों ने ताली बजाया। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, क्लैप्ड, सी एल ए, यहाँ पे ये क्लैप्ड लिखा हुआ है, C L A P double P E D, clapped. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, read aloud the sentences given below.
जो यहाँ पे सेंटेंस नीचे दिया गया है, इसको हमें पढ़ना है। तो hello my name is Anmol. Hello मेरा नाम अनमोल है। I am good at sport मैं खेल में अच्छा हूँ। And at I am good in my studies too और मैं पढ़ाई में भी अच्छा हूँ। I do my homework मैं अपना होमवर्क करता हूँ। एवरी डे प्रतिदिन, यानी प्रतिदिन मैं अपना होमवर्क करता हूँ। When my teachers teach me और जब मुझे मेरे अध्यापक पढ़ाते हैं I listen to them carefully हम उसे ध्यानपूर्वक सुनते हैं, यानी ध्यान से सुनते हैं। I respect my teachers मैं अपने अध्यापकों का रिस्पेक्ट यानी सम्मान करता हूँ। अब अगला दिया गया है कि let's know about articles articles के विषय में जानो। तो आर्टिकल्स कौन कौन से होते हैं? ए एन और द ये तीन आर्टिकल होते हैं। अब इन आर्टिकल का कब कब यूज़ होता है, कब कहाँ यूज़ होता है, ये इसमें बताया गया है। An article is a word that comes before a noun articles एक ऐसा शब्द है जो नाउन के पहले आता है। जैसे यहाँ पे बी क्या है, नाउन है तो नाउन के पहले ए आर्टिकल आ गया, फिर एप्पल है तो एप्पल के पहले एन आ गया, गंगा है तो गंगा के पहले दी आ गया। तो यहाँ पे ए एन द यानी तीनों आर्टिकल्स का एक एग्ज़ाम्पल दिया गया है। फिर इसके बारे में बताया गया कि use a before any words noun that begins with a consonant sound मतलब ए का यूज़ होता है, ए जो है उस नाउन के पहले लगाया जाता है, किसी भी नाउन के पहले लगाया जाता है जो कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू होते हैं। अब यहाँ पे बात आती है कॉन्सोनेंट साउंड क्या होता है? कॉन्सोनेंट साउंड होता है जो व्यंजन, यानी ए ई आई ए यू इंग्लिश में जो है वॉवेल कितने होते हैं? इंग्लिश में वॉवेल होते हैं पाँच। पाँच कौन कौन से? ए ई आई ओ यू ये पाँच वावेल होते हैं। इनको छोड़ के जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट होंगे twenty twenty one L twenty two alpha sorry twenty one alphabet ये हमारे क्या हो जाएँगे? ट्वेंटी अल्फ़ाबेट्स हमारे जो है, ये कॉन्सोनेंट हो जाएँगे। यानी B C D F G H और फिर आई को हम छोड़ देंगे जे के एल एम एन फिर ओ को छोड़ देंगे P Q R S T फिर यू को छोड़ देंगे V W X Y Z ये हमारे क्या हो गए? कॉन्सोनेंट हो गए। तो अब यहाँ पे आया a grain a dog a town a house a cup यहाँ पे ये नाउन शब्द दिए गए हैं, नाउन के पहले ए का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पे जी क्या है, ये आपका कॉन्सोनेंट है, डी क्या है, कॉन्सोनेंट है। जो स्टार्टिंग वर्ड है वो हमारा कॉन्सोनेंट होना चाहिए। टी क्या है, कॉन्सोनेंट है, एच कॉन्सोनेंट है और सी क्या है, कॉन्सोनेंट है। नेक्स्ट आता है use an before any word noun that begins with vowel sound.
अब यहाँ पे एंड नाउन मतलब जो नाउन शब्द जो है वावेल साउंड से शुरू होते हैं, यानी कि वावेल वावेल यानी स्वर से शुरू होते हैं, स्वर के स्वर से शुरू होते हैं, यानी ए ई आई ओ यू से शुरू होते हैं, उसमें हम एन लगाते हैं। जैसे आंट, अब ए क्या है, हमारा वॉवेल है, ए है, तो इसका जब पहला वर्ड ए है तो इसमें हम एन लगा देंगे, ई है इसमें एन लगा देंगे, और आई है तो इसमें एन लगा देंगे। अब आगे दिया गया है, अब यहाँ पे हम जान लेते हैं कि वावेल और कॉन्सोनेंट यानी टोटल अल्फ़ाबेट हमारे ट्वेंटी सिक्स होते हैं, उसमें से हमारे फाइव वावेल होते हैं और ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट होते हैं। कॉन्सोनेंट का मतलब व्यंजन होता है और वावेल क्या होता है, स्वर होता है। तो यानी कि जो शब्द, जो वर्ड जो है कॉन्सोनेंट के साउंड से स्टार्ट होते हैं उसमें हमारा जो बिगनिंग में कॉन्सोनेंट आता है उसमें ए लगता है नाउन के पहले, और जो नाउन वर्ड्स जो है वावेल से, वावेल साउंड से स्टार्ट होते हैं, बिगिंस होते हैं, उसमें एन लगता है। अब आता है कि use the before any word noun that a unique और स्पेसिफिक। जो यूनिक या स्पेसिफिक यानी विशिष्ट होता है, अद्वितीय या विशिष्ट शब्द होता है, उसमें नाउन होता है, उस शब्द के पहले जो है आता है द। जैसे सन, सन हमारा यूनिक है और मतलब ये तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, विशेष है तो यहाँ पे दी आ जाएगा। यमुना ये विशेष है तो इसमें दी आ जाएगा। हिंदुस्तान टाइम्स ये दी आ जाएगा। इस तरह से हम इसमें लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Anmol has, question number five, Anmol has to complete his homework. Anmol को अपना होमवर्क कंप्लीट करना है, but he can not do it alone, लेकिन वो अकेले नहीं कर सकता। Help him to complete his homework, उसके होमवर्क यानी उसका गृह कार्य करने में सहायता करो। I have to complete the sentences given below, हमें जो है सेंटेंस को कंप्लीट करना है, नीचे दिए गए सेंटेंस को कंप्लीट करना है, वाक्यों को कंप्लीट करना है। Teacher had told me to fill the blanks by using a and the. अध्यापक ने मुझे बताया है कि जो फिल इन दी ब्लैंक्स हैं उसमें हमें ए एंड द आर्टिकल का प्रयोग करना है। हेल्प मी प्लीज, कृपया मेरी सहायता करो। तो ये बच्चे को होमवर्क मिला हुआ है, उसने कहा कि हमारी उसको जो आर्टिकल भरने के लिए दिया गया है ए एंड the, और कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, तो इसमें इस बच्चे की सहायता करनी है। तो इसके पहले ए एंड द आर्टिकल हम लोग पढ़ चुके हैं। तो there is, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, there is an Apple, क्योंकि ए क्या है, इसका बिगिनिंग वर्ड्स क्या है, ए है, और ए क्या है, वावेल है। तो वावेल के पहले जो है अगर नाउन जो यहाँ पे पहला वर्ड अगर वावेल है तो यहाँ पे लग जाएगा आर्टिकल एंड लग जाएगा। फिर एंड बनाना, बनाना में ए लग जाएगा क्योंकि ये कॉन्सोनेंट वर्ड है। अब in a plate, there is an apple And a banana in up in the plate यानी प्लेट में एक बनाना और एक केला सॉरी एक सेब और एक केला है। अगला आता है यहाँ पे अब ये विशिष्ट वर्ड है स्पेशल वर्ड है स्पेशल थिंग्स कह सकते हो। तो यहाँ पे ताजमहल तो यहाँ पे इसके लिए दी आर्टिकल आ जाएगा। तो the Taj Mahal is one of the wonders wonders of the world. यानी जो है आ, कह सकते हैं कि ताजमहल जो है संसार का सबसे आश्चर्यजनक चीज़ है। तो अब आगे आता है Geeta and I caught a यहाँ पे बिग है तो यहाँ पे आ लगा देंगे अ बिग फ़िश। फिर अमन is drawing अमन क्या बना रहा है? ड्राइंग बना रहा है एलिफेंट का। तो ए यहाँ पर ये आपका बिगनिंग वावेल क्या है? ये बिगनिंग वर्ड जो है वावेल है तो यहाँ पे हम लिख देंगे एन एन एलिफेंट। अब नेक्स्ट आता है कि Raju woke up early in the morning. Raju सुबह जल्दी उठता है। I need, अब यहाँ पे एन हो जाएगा, वावेल वर्ड है तो A A E I O N तो एन आ जाएगा। I need an umbrella as it is raining, हमें एक छाता की जरूरत है क्योंकि वर्षा हो रही है। Cricket is a popular game, तो यहाँ पे हो जाएगा अ, क्योंकि यहाँ पे ये कॉन्सोनेंट वर्ड से स्टार्ट हो रहा है नाउन जो है। अब इसके बाद आता है the Ganga, the Ganga river flow south to east from the Himalaya. यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि जैसे नदियों के नाम है, ग्रहों के नाम है, कोई ग्रंथ है, तो उन सब के नाम हमें जो है उसमें दी आएगा, उसके नाम के पहले दी आएगा। अब अगला आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो यहाँ चित्र में दिखाया गया है कि ये बच्चे जो है बैट बॉल खेल रहे हैं। और फिर आगे दिया गया fill in the blanks with appropriate word given in the box. अब उसी के बारे में कुछ सेंटेंस दिए गए हैं और उसके लिए कुछ मतलब वर्ड दिए गए हैं, उपयुक्त वर्ड, अप्रोप्रिएट मतलब उपयुक्त वर्ड दिए गए, उपयुक्त शब्द दिए गए हैं। उनकी सहायता से हमें इस बॉक्स में जो हमारे अप्रोप्रिएट वर्ड यानी उपयुक्त वर्ड दिए गए हैं, उपयुक्त शब्द दिए गए हैं, उसकी सहायता से हमें इस फिल इन the blanks को कंप्लीट करना है। तो जैसे cricket is popular game, it is played between two, अब यहाँ पे क्या दिया गया है, टू किसके बीच में खेला जाता है, टू टीम के बीच में, तो यहाँ पे हम लिख देंगे two teams, T E A M S, two teams. अब है ईच टीम हैज, अब प्रत्येक टीम के पास कितने प्लेयर होते हैं, इलेवन। क्रिकेट में कितने प्लेयर होते हैं? एक टीम में इलेवन प्लेयर होते हैं। E L E V E N eleven players, यानी प्रत्येक टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। It is played with, किससे खेला जाता है? बैट एंड बॉल। ये किसकी सहायता से खेला जाता है? बैट एंड बॉल। यह खेल जो है बैट और बॉल, बैट और बॉल की सहायता से खेला जाता है। तो फिर आगे दिया गया है it played in two innings. ये दो पारी में खेला जाता है। इनिंग्स में पारी, I double N I N G S innings. It plays in two innings. Team, हाँ, that team wins which, यहाँ पे क्या हो जाएगा? विच स्कोर्स मैक्सिमम रन। यहाँ पे क्या हो जाएगा? Scores, S C O R E S, scores maximum run. जिस टीम का रन कम होता है, most of the people, sorry minimum नहीं मैक्सिमम है, तो यहाँ पे that team wins, वह टीम जीतती है विच स्कोर्स मैक्सिमम रन, जिसका रन का मतलब स्कोर मैक्सिमम होता है, अधिकतम होता है, यानी जिस टीम का रन अधिक होता है वो टीम जीत जाती है। Most of the peoples like it, और अधिकतर लोग उसी को पसंद करते हैं। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? L I K E, like it. अब अगला क्वेश्चन दिया गया है, question number seven, write the name of the sports associated with the following players under their pictures. यहाँ पे हमें ये बॉक्स में कुछ प्लेयर्स के नाम दिए गए हैं, इनकी सहायता से जो इनके फिगर, इनके चित्र दिए गए हैं, इनकी फोटो दी गई है, इनमें जो है आ, उनके नाम लिखने हैं। तो जैसे पहला नाम आया है गीता फोगाट का, ये हमारी रेसलिंग, रेसलिंग है। रेसलिंग का मतलब कुश्ती लड़ने वाले खिलाड़ी हैं, यानी कुश्ती लड़ती हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? Wrestling, W R E S T L I N G, wrestling में कुश्ती लड़ने वाले, मतलब कुश्ती लड़ना ये गेम होता है। इसके बाद आता है सचिन तेंदुलकर, इनका संबंध किस खेल से है? इनका संबंध जो है हमारा क्रिकेट से है। तो C R I C K E T, ये क्रिकेट हो गया। नेक्स्ट आता है सानिया मिर्जा, ये टेनिस की खिलाड़ी हैं, तो यहाँ पे हमारा ये टेनिस लिखा हुआ है, इसको हम लिख देंगे T E double N I S tennis. अब नेक्स्ट आता है विश्वनाथन आनंद। विश्वनाथन आनंद हमारे चेस के खिलाड़ी हैं, तो यहाँ पे लिखा होगा chess, C H C H E double S chess. और फिर नेक्स्ट आता है मेजर ध्यानचंद, ये हॉकी के खिलाड़ी हैं, ये हॉकी के जादूगर भी कहे जाते हैं।
और आगे आता है MC Mary Kom. MC Mary Kom जो है बॉक्सिंग के खिलाड़ी हैं। ये B O X I N G यहाँ पे बॉक्सिंग दिया गया है। अब इसी में से हमको इसी जो गेम दिए गए हैं, इसी में से हमको इसमें लिखने हैं। अब नेक्स्ट आता है बाइचुंग भूटिया, ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। F double O T B A double L football. और नेक्स्ट आता है सानिया नेहवाल, ये बैडमिंटन प्लेयर हैं। तो यहाँ पे बैडमिंटन दिया गया है, ये बैडमिंटन, तो यहाँ पे हम लिख देंगे badminton, B A D M I N T O N, badminton. और फिर अगले आता है कर्णम कर्णम मल्लेश्वरी, ये जो है वेट लिफ्टेड हैं, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वेट लिफ्टिंग, नहीं भारोत्तोलक जिसको हम कहते हैं, जो गेम होता है भारोत्तोलक, W E I G H और ये वेट हो जाएगा। फिर है L I F T I N G weight lifting. तो ये हमारा, ये लेसन हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है और इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।